है इस वक्त पूरी जो डॉक्टरों की टीम है, फ्रंट लाइन वॉरियर्स हैं, सब लोग लगे हुए हैं क्योंकि इस वक्त जो है महामारी के दौर में, लेकिन कुछ लोगों द्वारा जो इस तरह की बयानबाजी की जाती है कि एलोपैथिक को स्टूपिड बताया जाता है या फिर इस तरह से कहा जाता है, ये कितना डॉक्टर जगत को या फिर कि, किस तरह से ये प्रभाव डालता है?
अब डेफिनेटली बहुत ही बहुत ही मनोबल गिराता है। मतलब इस टाइप की बात है कि अगर हमारा जो हमारे जो आर्मी है और हमारी सिपाही अगर बॉर्डर पर लड़ रहे हों और उस उस उनके बारे में हमारी पब्लिक कमेंट करना शुरू कर दे कि उन्होंने ढंग से नहीं लड़ा, ये क्या हो रहा है, दिस इज़, ये बहुत ही डिप्लोरेबल है।
हाँ। हाँ, मनोबल गिरा।
और ये सिर्फ डॉक्टर्स के लिए नहीं है, मैं बताऊँ आपको। देखिए, मैं नहीं समझता हूँ कि उनके, उनके जो स्टेटमेंट है वो उससे हमारे को बहुत ज़्यादा, ये मैं कह रहा हूँ पब्लिक का ओपिनियन चेंज होता है। BabaRamdev जैसे मनुष्य जो है जिनकी, जिनको भगवान ने योग में इतनी सिद्धि दी थी, हर आदमी उनकी रिस्पेक्ट करता था। लेकिन मैं नहीं कहता, चलो मैं डॉक्टर हूँ, आप भी उस अगर वीडियो को देखें जिस ढंग से उन्होंने, जिनकी बॉडी लैंग्वेज है, जितना इंसल्टिंग तरह की उन्होंने कहा है और झूठ बोला है इसमें, और ये वो आज नहीं कर रहे थे।
हाँ।
आज हम इसलिए गुस्सा हैं कि मैं जानता हूँ कि मैंने कोविड वार्ड में कैसे काम किया, कितनी परिस्थितियों में कराया।
हाँ।
मुझे खुद कोविड हो गया तो मरते मरते हम लोग बचे हैं।
हाँ,
इतने डॉक्टर्स अपनी जान खो चुके हैं, हज़ार से ज़्यादा लोग डॉक्टर्स मर चुके हैं। ऐसे चीज, इतनी सीरियस इशू को उन्होंने इतनी लाइटली लेना कि मैं तो डॉक्टर बिना डिग्री का हूँ, सब मेरे, मेरे जैसे डॉक्टर बन गए। और मुझे बड़ा दुख होता है कि सरकार या कोई कैसे इसको टॉलरेट करती है, कि ऐसे न्यूसेंस को कैसे टॉलरेट करती है, इससे मनोबल गिरता है।
बिल्कुल।
देखिए, मैं, हमें पता हमारा, हम जो है वो है। क्या कोई अगर ब्रेन हेमरेज होगा उसका डॉक्टर ये BabaRamdev का ट्रीटमेंट कर लेगा, बच्चा छत से गिरा हेड इंजरी का ट्रीटमेंट कर लेगा, हार्ट अटैक हो गया, इनका रोल है, आयुर्वेदिक योगा का रोल है प्रिवेंटिव मेडिसिन में, आप करिए, कोई इसको रोकता नहीं है।
हाँ, आप
पर ऐसे कमेंट करना, और उस समय जहाँ पे कि पेंडेमिक एक्ट लगा हुआ, आप कोई पत्रकार अगर कोई नेगेटिव बोल दे तो उस पर तो एक्ट लग जाता है, उस पर एफ आई आर हो जाती है, कहीं कोई पोस्टर लग जाए उस पर एफ आई आर हो जाती है।
हाँ,
तो मुझे, मुझे दुख है, मैं बताना चाहूँगा अपने एडमिनिस्ट्रेशन को भी, ये, ये बहुत सीरियस इशू है, इसको आप इतने लाइटली मत लें। इससे लोगों के माइंड फ्रेम चाहिए होता है, जो बेचारा अनपढ़ है उसको उसके दिमाग में इंप्रेशन जाता है कि यार मेरा इलाज गलत हो रहा था। तो आई थिंक इसको सीरियसली लेना चाहिए, और न सिर्फ डॉक्टरों को, इसको पूरे समाज को, जो पढ़ा लिखा समाज को सीरियस।
बिल्कुल
हम लोग एविडेंस मेडिसिन प्रैक्टिस करते हैं, ये मेरे मन की बात नहीं कि मैं क्या दवाई देना चाह रहा हूँ, ये बहुत साल की रिसर्च के बाद जो निकल के आता है उसको देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये सिर्फ हमारे लिए नहीं, और डेफिनेटली मेडिकल कम्युनिटी में इसको लेके बहुत ज़्यादा रोष है। हर लेवल में हम कोशिश करें। पहले में था कि सरकार शायद इसमें कुछ कड़ा कदम उठाएगी, फिलहाल दिख नहीं रहा।
अच्छा।
IMA के लेवल पे क्या होता है हम लोग उसमें देख रहे हैं, उसको क्या हम आगे कार्रवाई कर सकते हैं। पर इस समय समाज का दायित्व है कि ऐसे लोगों से दूर रहें जो कि आपको नेगेटिव फीडबैक दे रहे हैं, जो आप, और आप खुद देखिए कोई, अब ये जब ये खुद बीमार पड़ते हैं तो ये एम्स, ये ये दोगलापन कैसे चलेगा।
हम्म हम्म। एम्स में। सही बात।
दूसरा, इनको माफ़ी मांगने की इनकी कोई, इनका कोई इसकी कोई इसका औचित्य नहीं माफ़ी मांगने, इसलिए नहीं है कि पिछले दस साल में कम से कम दस बार माफ़ी मांग चुके हैं।
दस बार जी।
पहले उन्होंने एक टैबलेट निकाली थी कभी, जिसको कहते थे कि पुत्र जैविक दवा औषधि, पुत्र जैविक औषधि, ये उन्होंने सात आठ साल पहले मार्केट की थी, लोगों ने ऑब्जेक्शन किया। अगर कोई डॉक्टर ऐसा कर दे तो पीएनडीटी एक्ट में उसको जेल हो जाएगी।
बिल्कुल।
फिर उन्होंने एक्सप्लेनेशन किया था कि नहीं पुत्र जैविक नहीं है ये, हमें, हमने ये कहा कि इससे संतान होगी।
क्या क्या बेवकूफ़ी है। उस पर भी उन्होंने माफ़ी मांगी, सरकार ने पूछा। फिर वो कोरोना लेके आए, कहा कि मैं इस एक दवा, ये नहीं कहा इम्यूनिटी बूस्टर है, इन्होंने कहा ये कोरोनल को ठीक कर देगी, पेशेंट चार दिन में नेगेटिव हो जाएगा, ये हंड्रेड परसेंट ये कार्य करता है।
कोरोनिल लेके।
जब डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि हमने ऐसी किसी दवाई, झूठ कितना बोला कि डब्ल्यू एच ओ से एंडोर्स्ड है, जब डब्ल्यू एच ओ ने मना किया, आई मैंने ऑब्जेक्शन किया, फिर उन्होंने कहा कि नहीं नहीं ये दवा नहीं, ये तो सिर्फ इम्यूनिटी बूस्टर है।
हाँ हाँ हाँ। बूस्टर है
तो ऐसे मनुष्य का जिसकी जिसका कोई अपनी इंटीग्रिटी ना हो, झूठ बोलने में माहिर हो, और ऐसे समय में पेंट, देखिए इन्होंने स्टेटमेंट पहले बहुत दिया, हमने रिएक्ट नहीं करा, हमें रिएक्ट, हम, हम अपना काम करिए, अगर आप ऑनेस्टली से अपना काम करें कोई प्रॉब्लम नहीं।
बिल्कुल।
ऐसे पेंडेमिक में जहाँ पे हर आदमी हिला हुआ है, डॉक्टर्स खुद मर गए हैं, जिनके फैमिली में लोग मर गए, उसको लगेगा यार क्या पता मैं अस्पताल नहीं लिया शायद न मरता।
जी। हाँ लोगों में भ्रम भ्रामक।
इतनी बेवकूफ़ी भरा, इतनी बेवकूफ़ी बड़ा स्टेटमेंट है। आई थिंक इसको समाज के हर आदमी को इसको कंडेम करना चाहिए और सरकार से इसके लिए उनको कहना चाहिए कि ऐसे लोगों पे कुछ ना कुछ एक्शन ले।
लेकिन सर सरकार जो है वहीं पे उद्घाटन होता है, कोरोनिल की दवाई जो है मुख्यमंत्री के हाथ से वो बंटवाते हैं, कहीं ना कहीं सरकार का जो ढीला रवैया है या फिर उदासीन रवैया है ये इसको बढ़ावा दे रहा है।
वही प्रॉब्लम है नहीं कि हमारी कंट्री में मैक्सिमम जो हमारी प्रॉब्लम है वो पॉलिटिकल उसकी वजह से है।
हाँ।
हमारी पॉलिटिकल प्रायोरिटीज़ कुछ होती हैं और उसी की वजह से हमारा हमारी कंट्री सफ़र करती है। हमें इस चीज़ को अब छोड़ना पड़ेगा, क्या झूठ है क्या सच है, उस, उसको मैं समझता हूँ कि इस समय अगर कोई एक्शन लेता तो उससे क्रेडिबिलिटी बढ़ेगी गवर्नमेंट की।
बिल्कुल।
आप आप सिर्फ वोट बैंक मत देखिए, आप देखिए क्रेडिबिलिटी कितनी इंपॉर्टेंट है। अगर पढ़ा लिखा आदमी आपको सोचेगा अच्छा ऐसे इस देश में ऐसा होता है, जो छोटे छोटे बच्चे जो डॉक्टर पढ़ रहे डॉक्टरी पढ़ रहे हैं, आप देखिए आज लड़का एम बी बी एस करके निकल रहा है, बेचारे इंटर्नशिप नहीं करी, वो कोरोना वार्ड में पिछले एक साल लगा हुआ है, तो उनका उनका डिमोरलाइज होते हैं वो वो कहते हैं इस कंट्री में तो कोई ऐसा, जब इसकी आपकी कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं है।
बिल्कुल। बिल्कुल। इम्पोर्टेंट
और साइंस हमने नहीं, मैंने नहीं बनाई आज के दिन है, ये ओवर द पीरियड चली जा रही है। आपको कोई भी देखिए, आज आप साइंस के हिसाब चलते हैं, आज आप अपने घर में लैंप नहीं जलाते उससे भी उजाला हो जाए, आप बिजली जलाते हैं।
जी।
आप आज यहाँ से दिल्ली अगर पैदल चलना चाहें जा सकते हैं, लेकिन साइंस कहती है नहीं भाई गाड़ी आपको जल्दी पहुँचा देगी, आपको जहाज़ जल्दी पहुँचा देगा।
हम्म।
तो आप वैसे मेडिकल साइंस में तो जो एविडेंस बेस्ड है उसी को फॉलो करना चाहिए। हम सिर्फ कथित चीज़ों पे कि मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, जिसका कोई साइंटिफिक बेसिस नहीं, उस पर भरोसा नहीं करना चाहिए।
ठीक है, thank you. तो ये थे Dr Mahesh Kudiyal, जिन्होंने तमाम कोविड के जो लगातार सिम्टम्स बदल रहे हैं उसके बारे में जानकारी दी और साथ साथ जो BabaRamdev ने जो बयान दिया है डॉक्टरों को लेकर उस पर काफ़ी आहत नजर आए। अपने सहयोगी विश्व सैनी के साथ मैं धीरज सजवान, ETV Bharat, देहरादून।